भरनो थाना के डाड़केशा बांध के पास टेंपो पलट गया। टेंपो पलटकर सड़क से 20 फीट नीचे गड्ढा में जा गिरा, जिससे टेंपो में सवार सिंगरौली गांव निवासी सीतामुनी देवी की मौत हो गई, जबकि ड्राइवर मदन उरांव, पत्नी जुलिया उरांव, साली प्रमिला उरांव घायल है। इस टेंपो में दो बच्चे भी सवार थे, लेकिन उन्हें खरोच तक नहीं लगी है। घटना की सूचना पर भरनो थाना की पुलिस पहुंची और शव को कब्जे में कर लिया। वहीं बड़ी मशक्कत के बाद टेंपो को सीधा कर गड्ढा से ऊपर सड़क तक लाया गया। घटना के बाद काफ़ी संख्या में ग्रामीण व राहगीर जुट गए। सभी लोगों ने घायलों की मदद की। जानकारी के अनुसार सिंगरौली गांव निवासी मदन उरांव अपने परिवार के सदस्यों को लेकर ससुराल सिसई प्रखंड के बुड़का गांव जा रहा था। साथ में मृतका सीतामुनी देवी भी टेंपो में बैठ गई। वह भी अपनी बेटी के घर जा रही थी। तभी टेंपो डाड़केशा के समीप पलट गया और हादसा हो गया। आप देख रहे हैं Prabhat Khabar Gumla की खबरों के लिए बने रहिए।